नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज के मुख्य समाचार तीन तारीख, चार तारीख और पाँच तारीख के मिलाकर हैं। ईरान से पहले वॉर करने की प्लानिंग, इंतज़ार में समय बर्बाद नहीं करना चाहता इजरायल। ईरानी हमले को देखते हुए इजरायल अलर्ट हो गया है, लेकिन यहूदी राष्ट्र की प्लानिंग सिर्फ युद्ध की तैयारियाँ करते हुए हमले का इंतज़ार करना ही नहीं है। हिब्रू मीडिया का कहना है कि अगर इजरायल को इस बात के पुख्ता सबूत मिल जाते हैं कि तेहरान हमला करेगा ही, तो वह उससे पहले अटैक करने की सोच सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक यह आकलन है कि ईरान आने वाले दिनों या हफ्तों में इजरायल पर हमला कर सकता है, लेकिन यहूदी राष्ट्र को इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि यह हमला कितना बड़ा या किस तरह से किया जाएगा, इसलिए वह इस बारे में कई विकल्पों पर चर्चा कर रहा है कि वह किस तरह से किसी संभावित हमले का सबसे अच्छा जवाब दे सकता है या उसे रोक सकता है। अगला, अमेरिका सब का सबसे बड़ा सीक्रेट, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति सब मारे गए तो दूर बैठा वो शख्स संभालेगा देश। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव की गूंज है, ऐसे में आपको एक खास कोड के बारे में जानना चाहिए। हाँ, एक ऐसा गुप्त प्लान जिसके तहत अमेरिका 24 घंटे महाविनाशक स्थिति के लिए तैयार रहता है। दरअसल अगर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और बाकी पूरी कैबिनेट एक साथ खत्म हो जाए तो भी अमेरिका का एक शख्स कमान संभालने के लिए जिंदा रहेगा। <clears throat> अमेरिका इस सीक्रेट कोड के बारे में कम जानकारी सार्वजनिक करता है, लेकिन अमेरिका ने उस स्थिति के लिए प्लान तैयार कर रखा है जब किसी बड़े हमले में एक साथ अमेरिका के सभी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, कांग्रेस के संयुक्त सत्र के दौरान सभी सदस्य, कैबिनेट के मंत्री, मतलब सरकार चलाने के लिए जिम्मेदार हर शख्स की मौत हो जाए। आपको जानकर हैरानी होगी कि तब भी अमेरिका का एक लीडर जिंदा रहेगा। जी हाँ, यह शख्स उस जगह से दूर बिठाया जाता है, वह वहीं से इवेंट को देखता है। अगला, मध्य पूर्व में जारी संकट के बीच दुनिया के इस हिस्से में बढ़ रहा तनाव, यहाँ हो रहा है खतरनाक हथियारों का प्रदर्शन। एक तरफ जहाँ मध्य पूर्व में ईरान और इजराइल के बीच में युद्ध के बादल मंडरा रहे हैं, वहीं दुनिया के एक और हिस्से में तनाव बढ़ रहा है। उत्तर कोरिया ने एक समारोह में फ्रंट लाइन पर तैनात सैन्य इकाइयों को परमाणु सक्षम 250 मिसाइल लॉन्चर सौंपे। उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उनके सम, उनने अमेरिका के संभावित खतरों का मुकाबला करने के लिए अपनी सेना के परमाणु कार्यक्रम के निरंतर विस्तार की बात कही। उत्तर कोरिया की आधिकारिक कोरियन सेंट्रल न्यूज एजेंसी ने बताया कि देश की युद्ध सामग्री बनाने वाली फैक्ट्रियों ने इन मिसाइल लॉन्चर को सामरिक रूप से महत्वपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइलों को दागने के लिए बनाया है। अगला, दूसरे देशों की जमीन हड़पने वाला चीन अब लिख रहा साजिश की नई स्क्रिप्ट, भारत पर क्या पड़ेगा इसका असर? अब तक दूसरे देशों की जमीन हड़पने वाला चीन साजिश की एक नई स्क्रिप्ट लिख रहा है और ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर एक बांध बनाने की तैयारी कर रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर बांध से क्या परेशानी हो सकती है। दरअसल समस्या बांध नहीं बल्कि बांध को लेकर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और उसकी रेड आर्मी की मंशा है। तो चलिए आपको बताते हैं कि जमीन खोर चीन का डैम प्लान क्या है और भारत पर इसका क्या असर पड़ेगा। ड्रैगन अब बांध के जरिए तबाही की तैयारी में जुटा है। यह सुनने में थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन जिनपिंग ने इसके लिए अपने सबसे बेहतरीन इंजीनियरों और आर्किटेक्ट से ब्लूप्रिंट तैयार करवा लिया है। इतना ही नहीं, जानकारी है कि जिनपिंग के आदेश के बाद ब्रह्मपुत्र नदी पर एक ऐसा निर्माण हो रहा है जो भारत, म्यांमार और बांग्लादेश जैसे देशों के लिए खतरे की घंटी है। अगला, हलक से नहीं उतर रही चीन की बात, भारत के साथ बनाना चाहता है भाई-बहन का नाता। चीन के तेवर इन दिनों बदले बदले से लग रहे हैं। हर वक्त भारत को लेकर नापाक साजिशें रचने वाला चीन अब दोस्ती के राग अलाप रहा है। एलएसी विवाद से लेकर अक्सर बॉर्डर के पास गांव बसाने जैसी हरकतें चीन करता ही रहता है, लेकिन अब चीन ने कहा है कि वह भारत के पास साथ काम करना चाहता है। ये बात किसी और ने नहीं बल्कि चीन के महावाणिज्य दूतावास के राजनयिक कोंग श्यानुहा ने कही है। महाराष्ट्र के मुंबई में उन्होंने कहा कि उनका देश दोनों पड़ोसी देशों के लोगों के बीच की खाई को पाटने के लिए भारत के साथ काम करने को तैयार है। कोंग ने चीन और जापान के बीच हुई जंग में भारत की तरफ से दी गई मदद को भी याद दिलाया। अगला, भारत की तरंग शक्ति से लगेगा चीन को करंट, पाकिस्तान के सीने में सांप लौट जाएंगे। दस देशों की फौज देख कहीं निकल ना जाए दम। भारतीय वायुसेना दुनिया को अपनी ताकत दिखाने को तैयार है। पहली बार भारतीय वायुसेना मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज तरंग शक्ति करने जा रही है। भारत में होने वाले इस युद्धाभ्यास में 10 देशों के लड़ाकू विमान शामिल होंगे। आज हिंदुस्तान के सामने कोई भी दुश्मन देश आंख नहीं दिखा सकता। भारत की तरंग शक्ति को लेकर कहा जा रहा है कि चीन को लाखों वोल्ट का झटका लग जाएगा, वहीं पाकिस्तान के कलेजे में तो डर के मारे सांप लौट जाएंगे।
इस अभ्यास के दौरान भारत का दबदबा ऐसा होगा कि चीन और पाकिस्तान दोनों में खलबली मच जाएगी, क्योंकि जब आसमान में भारत के तेजस, मिराज और राफेल गरजेंगे तो चीन भी कांप जाएगा और पाकिस्तान के भी पसीने छूट जाएंगे। यह कब होगा, किस समय होगा, पूरा प्लान तैयार कर लिया गया, जगह भी फिक्स है। भारतीय वायुसेना 6 अगस्त से 14 अगस्त तक तमिलनाडु के सुलूर में और 29 अगस्त से 12 सितंबर तक जोधपुर में अब तक का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास करने जा रही है। अगला, बांग्लादेश में भारी बवाल, पीएम आवास में घुसे प्रदर्शनकारी, शेख हसीना ने दिया इस्तीफा और छोड़ा ढाका। बांग्लादेश में हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। बांग्लादेश में जारी हिंसा के बीच प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका छोड़ दिया है। हसीना ने किसी सुरक्षित स्थान के लिए निकली हैं। इस बीच ढाका में बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री आवास में दाखिल हो गए हैं। शेख हसीना ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। प्रदर्शनकारियों ने कई अहम रास्तों पर भी कब्जा कर लिया है। इंटरनेट को पूरी तरह बंद कर दिया गया है। इस बीच मुख्य विपक्षी पार्टी बीएनपी के कार्यकर्ता बड़ी संख्या में सड़कों पर उतर आए हैं, जो सत्तारूढ़ अवामी लीग के कार्यकर्ताओं को निशाना बना रहे हैं। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री कार्यालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने नाम न बताने की शर्त पर एएनआई से कहा कि हिंसा भड़कने के बाद प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका में अपनी सरकारी आवास छोड़ दिया है। वर्तमान में उनका ठिकाना अज्ञात है। ढाका में स्थिति अत्यधिक संवेदनशील है और प्रधानमंत्री के आवास पर भी भीड़ ने कब्जा कर लिया है। अगला, उत्तर कोरिया कर रहा है परमाणु हमले की तैयारी। तानाशाह किम के इस कदम से दुनिया में मचा हड़कंप। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच तनाव जग जाहिर है। इस बीच उत्तर कोरिया की तरफ से बड़ा कदम उठाया गया है। एक समारोह को के दौरान नॉर्थ कोरिया की सरकार की तरफ से अग्रिम मोर्चे पर तैनात सैन्य इकाइयों को परमाणु सक्षम 250 मिसाइल लॉन्चर सौंपे गए हैं। उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन ने इस दौरान America के संभावित खतरों का मुकाबला करने के लिए अपनी सेना के परमाणु कार्यक्रम के निरंतर विस्तार का भी ऐलान किया है। उत्तर कोरिया की आधिकारिक कोरियन सेंट्रल न्यूज एजेंसी ने बताया कि देश की युद्ध के सम, युद्ध सामग्री संबंधी फैक्ट्रियों में इन मिसाइल लॉन्चर को सामरिक रूप से महत्वपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइलों को दागने के लिए बनाया गया है। किम ने प्योंगयांग में रविवार को आयोजित एक कार्यक्रम में कहा कि एक नए मिसाइल लॉन्चर उसकी अग्रिम मोर्चे की इकाइयों को दक्षिण कोरिया के खिलाफ जबरदस्त प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करेंगे और कुशल सामरिक रूप से महत्वपूर्ण परमाणु हथियारों के संचालन को अधिक व्यवहारिक और कुशल बनाएंगे। अगला, क्या सच में पृथ्वी से दूर हो जा रहा है चंद्रमा? 25 घंटे का हो सकता है एक दिन, चौंकाने वाला खुलासा। एक स्टडी रिपोर्ट में बताया गया है कि चंद्रमा पृथ्वी से लगभग 3.8 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दूर हो रहा है, जिसका हमारे ग्रह पर दिन की लंबाई पर बहुत वास्तविक प्रभाव पड़ेगा। और स्टडी की रिपोर्ट के मुताबिक उसके बाद दिन 24 घंटे का नहीं बल्कि 25 घंटे का होगा। इस शोध ने सुझाव दिया है कि हमारा प्राकृतिक उपग्रह यानी चंद्रमा धीरे धीरे पृथ्वी से दूर जा रहा है। यह शोध सावधानी पूर्वक वैज्ञानिक अवलोकन और विश्लेषण पर आधारित है। विस्कॉन्सिन मेडिसन विश्वविद्यालय की एक टीम ने 90 मिलियन वर्ष पुरानी एक संरचना से चट्टान पर ध्यान केंद्रित किया ताकि यह पता चल सके कि चंद्रमा का पृथ्वी से धीरे धीरे अलग होने से क्या फर्क पड़ेगा। अध्ययन में बताया गया कि चंद्रमा पृथ्वी से लगभग 3.8 सेंटीमीटर प्रति वर्ष दूर हो रहा है और 200 मिलियन वर्षों में पृथ्वी पर दिन 24 नहीं 25 घंटे का होगा। इस अध्ययन से यह भी पता चलता है कि 1.4 बिलियन वर्ष पहले पृथ्वी पर एक दिन 18 घंटे से थोड़ा अधिक समय का ही होता था। अगला, US, जापान, ताइवान के बाजार में कोहराम, मंदी की आहट से सत्तावन साल की सबसे बड़ी गिरावट, भारत का ये हाल। शेयर बाजार या शेयर मार्केट का क्या होगा? रिटेल निवेशकों के मन में यह सवाल तेजी से उठ रहा है क्योंकि लगातार दूसरे दिन भारतीय शेयर बाजार में काफी गिरावट देखी जा रही है। सबसे ज्यादा मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों की पिटाई हो रही है। सरकारी कंपनियों के शेयर सबसे ज्यादा टूटे हैं। दरअसल इस गिरावट के पीछे ग्लोबल कारण है। भारत की इकोनॉमी मजबूत है और बाजार को ये पता है, लेकिन दूसरे देशों को देखें तो वहां हाहाकार मचा है, जिसका असर अब भारतीय बाजारों पर दिख रहा है। धन्यवाद।